दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं Urmilesh. पंजाब की सियासत में एक नया घटनाक्रम दर्ज होता नजर आ रहा है। वहां की जो किसान राजनीति है, वहां की जो मुख्य धारा की राजनीति है, वहां का जो पंथिक तब हिस्सा है, अगर इन सबको टोटलिटी में लें तो ये एक बिल्कुल नई स्थिति नजर आ रही है, बेहद खतरनाक। खतरनाक इसलिए कहा जा रहा है दोस्तों कि पंजाब में हाल के कुछ वर्षों के दौरान, कुछ दशकों के दौरान ड्रग्स से लेकर और बहुत सारी और समस्याएं रही हैं, लेकिन उग्रवादी जो एक राजनीति का उभार हमने 80 के दशक में देखा था, वैसी स्थितियां कभी नहीं थीं। किसान आंदोलन की राजनीति ने पंजाब में एक नई रोशनी दिखाई थी कि जनता कैसे अपनी पहल से अपने हितों के लिए लोकतांत्रिक ढंग से, भले ही वो कितना भी जुझारूपन क्यों ना उसमें हो, लेकिन लोकतांत्रिक ढंग से कैसे जन आंदोलन कर सकती है और अपनी मांगों को अचीव कर सकती है, शासन को झुका सकती है। मैं समझता हूं कि किसान आंदोलन की राजनीति पंजाब की हिस्ट्री में लोकतंत्र के विजय के रूप में दर्ज की जाएगी, एक लोकतांत्रिक चेतना के विस्तार के रूप में दर्ज की जाएगी। लेकिन ऑल ऑफ सडन हम देखते हैं कि एक नई स्थिति Amritpal Singh के उभार के साथ दिखाई दे रही है। और मैं, और हमें नहीं भूलना चाहिए दोस्तों कि किसान आंदोलन के दौरान भी इसकी कोशिशें की गई थीं दीप सिद्धू के रूप में, और दीप सिद्धू ने जिस तरह लाल किले के आसपास खुराफात का पूरा एक तंत्र खड़ा किया था जिससे कि किसान आंदोलन को बदनाम किया जा सके, बाद में पता चला कि दीप सिद्धू के अनेक सत्ताधारी नेताओं के साथ भी रिश्ते थे, अजीब अजीब तरह के लोगों के साथ उसके रिश्ते थे। बहरहाल हम उस लंबी कहानी में नहीं जाएंगे, लेकिन आज जो पंजाब जिस मुकाम पर खड़ा है वो फिर एक बार खतरनाक खतरनाक स्थितियों की तरफ संकेत कर रहा है दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है। सन 2022 में Amritpal Singh दुबई से भारत आता है। दुबई में वो एक कारोबारी के तौर पे रह रहा था, कामकाज कर रहा था। बिल्कुल नौजवान व्यक्ति, I think 28-29 साल का अभी है ये।
कम उम्र में ही वो विदेश चला गया था। अगर आप दुबई के दौरान, दुबई प्रवास के दौरान उसकी तस्वीरों को देखें तो बिल्कुल एक मॉडर्न, एक आधुनिक नौजवान की तरह नजर आता है, जिसके सिर पर न तो आ, सिख धर्म के हिसाब से न पगड़ी है न बाल हैं, और बल्कि बिल्कुल वो एक सामान्य किसी भी देश के एक नागरिक के तौर पे दिखाई दे रहा है, खासकर किसी एशियाई मुल्क के नागरिक के तौर पे। लेकिन वही अमृतपाल 2022 में यहां आने के बाद अचानक संत जरनैल सिंह भिंडरावाला की तरह वो एक खास ढंग की पगड़ी बांधता है, वे तमाम वेशभूषा उसी तरह से अपना लेता है, निहंगों को उसने एक एकजुट करता है, निहंगों के एक खेमे को, और जो एक मिलिटेंट किस्म के आई मीन ग्रामीण समाज और शहरी समाज के वे नौजवान जो आमतौर पे बेरोजगार हैं, जिनके पास कोई बड़ा कारोबार नहीं है, उनको वो जुटाता है। कैसे जुटाता है, कहाँ से धन आता है, कहाँ से क्या होता है, कोई नहीं जानता। बहुत कम कहानियां, बहुत कम जानकारियां अभी तक Amritpal Singh के बारे में सामने आई हैं। लेकिन अपने देश की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो दावा कर रही हैं, सूत्रों के हवाले से खबर आई है, अखबारों में है, टेलीविज़न में तो खबर आती नहीं, केवल वहाँ पर प्रदर्शन होते हैं, शोज होते हैं और तरह-तरह की कवायदें होती हैं, न्यूज़ प्लांट की जाती है, न्यूज़ को मारने के लिए एक नए ढंग की, नए ढंग की खबरों के तड़के लगाए जाते हैं। लेकिन अखबारों में अभी भी सीरियस खबरें आती हैं खबर के तौर पे। तो उन खबरों में कहा गया है कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी जो हैं वो Amritpal Singh के बारे में 4-5 महीने से उस पर नज़र रख रही थी। लेकिन अगर नज़र रख रही थी तो ये अजनाला में बृहस्पतिवार यानी गुरुवार के दिन ऑल ऑफ सडन तूफान कैसे मच गया? ये एक सवाल पूछने लायक है कि अगर इंटेलिजेंस एजेंसीज की 4-5 महीने से Amritpal Singh की गतिविधियों पर, कारोबार पर और जिस तरह वो लोगों को ऑर्गेनाइज कर रहा था उस पर नजर थी, तो भैया ये क्या हुआ अजनाला में, अमृतसर में, कि वो इतनी बड़ी भीड़ लेकर सामने आ गया? और ऐसा तो नहीं है कि पुलिस को नहीं मालूम था, पुलिस को उसने धमकी दी थी कि अमुक दिन अमुक समय हम आएंगे, अगर हमारे आदमी को नहीं छोड़ा गया। वो लवप्रीत सिंह, लवप्रीत सिंह बंद था जेल में, अमृतसर जेल में, वो अपहरण और मारपीट के आरोप में बंद था। लेकिन उसने कहा था कि इसको अगर नहीं छोड़ा गया तो वो थाने आकर छुड़ाएगा, थाने आकर वो हिसाब किताब पूरा करेगा, और वो आ गया। पुलिस को इसकी पूरी जानकारी थी। यही कारण है कि अजनाला पुलिस स्टेशन के आसपास पाँच एक सौ पुलिस को इकट्ठा किया गया था, 500 के आसपास। और इसके अलावा वहां पर तमाम तरह के गाड़ियाँ थीं जो जो सुरक्षा के हिसाब से, बंदोबस्त के हिसाब से ज़रूरी होती हैं, बख्तरबंद गाड़ियाँ, आँसू गैस के गोले वहाँ रखे गए थे और तमाम हरबा हथियार जो पुलिस जो है सुरक्षा के लिए इस्तेमाल करती है, उन सभी चीज़ों का वहाँ जखीरा था। लेकिन सब बेअसर, सब बेकार। क्यों? क्योंकि बकौल पुलिस वह Amritpal Singh जो भीड़ लेकर आया, उसमें पवित्र ग्रंथ गुरु गुरु ग्रंथ साहिब को वो उनकी गद्दी लेकर आया, एक बड़ा बड़ा सा वाहन था और उसमें आ, उन, उनको रखा गया था। तो एक पुलिस का डर था कि कहीं ये प्रचारित न कर दिया जाए बेअदबी का मामला और इस तरह से लेने के देने पड़ जाएँ। अब इस कहानी पर हम नहीं जाएँगे। क्या पुलिस गुरु ग्रंथ साहब की आ, का ससम्मान उनका उनकी प्रतिष्ठा बरकरार रखते हुए क्या उपद्रवियों को वो ठीक वो वो अलग थलग कर सकती थी? क्या उनको वो हिरासत में ले सकती थी या नहीं ले सकती थी? ये हम सुरक्षा जानकारों पर ये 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 मसला छोड़ते हैं। लेकिन जो पुलिस ने कहा है कि वो इसीलिए घुटने उसने टेक दिया Amritpal Singh के सामने क्योंकि गुरु ग्रंथ साहब लेकर वो आया था, गद्दी लेकर आए थे और एक वाहन पर रखा गया था पवित्र ग्रंथ को, ऐसा वो कहते हैं। और वो कहते हैं कि वो एक शील्ड के तौर पे उसका इस्तेमाल किया इन उपद्रवियों ने। सवाल इस बात का है कि अगर उपद्रवी किस्म के लोग किसी पवित्र ग्रंथ का शील्ड के तौर पे इस्तेमाल करने लगे तो क्या अपने देश की पुलिस जो तमाम तरह के निर्दोष किसानों, मजदूरों और युवाओं पर तरह तरह के अत्याचार करती रहती है बगैर किसी अपराध के, बगैर किसी दोष के, क्या वो ऐसी स्थितियों से निपटने में बिल्कुल अक्षम है, असमर्थ है? ये एक बड़ा सवाल है। और दोस्तों, एक और बात जो Amritpal Singh एंड कंपनी के बारे में कही जा सकती है और वो बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण ये है कि वो खुलेआम Khalistan का पक्ष ले रहा है। वो संत जरनैल सिंह भिंडरावाले की विचारधारा को कह रहा है कि कभी भी विचार मरते नहीं हैं, लोग मर जाते हैं, लोग मारे जाते हैं, लेकिन विचार नहीं मरते। एक बात और वो कह रहा है, वो ये कह रहा है कि जब इस देश में हिंदू राष्ट्र के लिए काम किया जा सकता है, जब हिंदू राष्ट्र के पक्ष में सारे के सारे लोग भाषण दे रहे हैं, प्रवचन कर रहे हैं, तो अगर हम Khalistan की बात करें तो इसमें क्या गलत है? ये बात वो कह रहा है। अब सवाल इस बात का है कि आज हम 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 इस सवाल पर बाद में थोड़ी देर बाद बात करेंगे, लेकिन आज दोस्तों पंजाब की परिस्थिति क्या है इसको देखने की जरूरत है। कांग्रेस पार्टी जो वहाँ पर एक मजबूत पार्टी थी, हाल तक पिछले चुनाव में वो हारी, इसके पहले वो सत्ता में थी।
उसके सबसे बड़े नेता भारतीय जनता कांग्रेस पार्टी के जो पंजाब में थे पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह, वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुके हैं। ध्यान रखिएगा, वो अकाली दल में फिर नहीं गए, वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए। आम आदमी पार्टी जो चुनाव जीती, भगवंत सिंह मान उसके मुख्यमंत्री बने। आम आदमी पार्टी को जिताने में ऐसे गुटों और समूहों ने भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष साथ दिया, समर्थन दिया, जो देश के दूसरे हिस्सों में बहुत डोमिनेंट, खासकर हिंदी भाषी क्षेत्र में काफी जिनकी मजबूत स्थिति है, ऐसा माना जाता है। पंजाब के कई शहरों में ऐसे, ऐसी सियासत करने वाली जो पार्टियाँ हैं, जो समूह हैं, उनको आम आदमी पार्टी के तरफ झुका देखा गया। शिरोमणि अकाली दल बादल गुट जो है उसकी बहुत बुरी स्थिति है। तो पंजाब में इस समय अगर देखा जाए तो आम आदमी पार्टी राजनीतिक तौर पे सबसे बड़ी पार्टी है, सत्ता में है, लेकिन जो अन्य जो खेमे हैं, कांग्रेस हो, अकाली हो, इनके बीच में उथल-पुथल है। वो फिर से रीऑर्गेनाइज अपने को कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, एक संकट है, एक सवाल है। तो क्या माना जाए कि ऐसे में कोई और पॉलिटिकल पार्टी विपक्ष में और भविष्य में सत्ताधारी बनने का कोई सपना बुन रही है, और वो कौन पार्टी हो सकती है? तो एक क्राइसिस है, एक संकट है, एक शून्यता है। आम आदमी पार्टी बहुत लंबे समय तक बनी रहेगी, इसके बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि आम आदमी पार्टी की अपनी कोई वैचारिकता नहीं है। आम आदमी पार्टी में आज जो लोग हैं उनके बारे में आप ये नहीं कह सकते कि वो एक खास ऐसी विचारधारा के से प्रतिबद्ध हैं जो दूसरी किसी पार्टी की नहीं है। जैसे अकालियों की विचारधारा, कांग्रेस की विचारधारा, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा। तो आम आदमी पार्टी के बारे में ऐसी कोई बात नहीं कही जा सकती है। तो क्या पंजाब में जो एक वैचारिक संकट है, एक दलीय शून्यता है, राजनीति में जो समीकरण तेजी से बदल रहे हैं, क्या इस खलबलाहट में Amritpal Singh के जरिए कुछ लोग राजनीतिक रोटियाँ सेकने की कोशिश कर रहे हैं? मेरा आज एक महत्वपूर्ण सवाल यह है, हम किसी का नाम नहीं ले रहे हैं, हम किसी पर इल्जाम नहीं लगा रहे हैं, हम कोई कंस्पिरेसी थ्योरी नहीं आपके सामने बुन रहे हैं, लेकिन एक बड़ा सवाल है कि आखिर 2022 में Amritpal Singh किन लोगों के, किन के कहने पर, किन की इच्छा से, किन की प्रेरणा से पंजाब आया, एक आधुनिक नौजवान, एक आधुनिक कारोबारी नौजवान अचानक एक इस तरह की उग्रपंथी, पंथिक राजनीति से कैसे अपने को जोड़ता है, वो कैसे इसमें इसमें आगे बढ़ जाता है, कैसे उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। और फिर दीप सिद्धू के साथ उसके खट्टे मीठे रिश्ते बताए जाते हैं। फिर वो वारिस पंज, पंज, जो वारिस पंजाब दे नाम का संगठन है उसमें वो कैसे नेता बनकर उभरता है, ये सारी चीजें देखने लायक हैं। तो ऐसे में पंजाब में जो आज हालात हैं उसमें Amritpal Singh का उभरना अपने आप में किसी रहस्य से कम नहीं है। और दोस्तों, अगर आपको याद होगा, मैंने तो पंजाब उस दौर में कवर किया है, स्वर्ण मंदिर जाकर भी और पंजाब के अलग-अलग सूबों में, अलग-अलग जिलों में, अलग-अलग तहसीलों में घूमकर भी हमने देखा है कि किस तरह संत जरनैल सिंह भिंडरावाले की राजनीति को शह दी गई, कैसे उनको उभारा गया। सत्ता राजनीति के गलियारे से लेकर और अमृतसर की गलियों में क्या-क्या खेल हुआ, किस तरह की बाजियाँ लगाई गईं, किस तरह के समीकरण बुने गए और उसका हश्र क्या हुआ, कितना खतरनाक उसका हश्र हुआ। तो क्या हम एक सवाल कर सकते हैं कि पंजाब की हिस्ट्री क्या अपने को रिपीट करेगी? दोस्तों, मेरा मानना है कि हिस्ट्री अपने को बिल्कुल हूबहू रिपीट नहीं करती है। एक महान दार्शनिक का एक बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है कि कभी वो त्रासदी के रूप में, कार्ल मार्क्स का है कि वो कभी वो त्रासदी के रूप में, कभी प्रहसन के रूप में आती है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि हिस्ट्री हूबहू रिपीट करेगी, लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा कि एक बहुत बड़ा ब्लंडर कहीं ना कहीं शासक समूहों, व्यवस्था के संचालकों की तरफ से जरूर हो रहा है। और बिल्कुल आखिर में चलते चलते एक बड़ा सवाल है कि जब इस देश की सत्ता चलाने वाले लोग, उनके दर्जनों संगठन जब खुलेआम हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं, भारत के लोकतांत्रिक संविधान की अनदेखी की जा रही है, संवैधानिक संस्थाओं को मारा जा रहा है, एक छत्र, एक दलीय राजनीति और एक, एक दल के नेता को स्थापित करने का उपक्रम चल रहा है, और जब सत्ताधारियों के ही बहुत सारे आनुषंगिक संगठन खुलेआम कह रहे हैं कि वो हर हालत में देश को हिंदू राष्ट्र में तब्दील करके रहेंगे। और दोस्तों, कई संगठन तो ऐसे हैं जो गोरक्षा के नाम पर लोगों पर हमले कर रहे हैं, हिंसा, उपद्रव, कभी लव जिहाद के रूप में, और सत्ता में बैठे हुए उनके जो चचा, उनके जो आ, उनके जो बड़े लोग हैं, उनके जो यूँ कहा जाए पैट्रोनाइज करने वाले लोग हैं, वो उनको अभयदान दे रहे हैं। तो ऐसे दौर में जब हिंदुत्ववादी उग्रपंथी राजनीति हिंदी हार्टलैंड में फैलती दिखाई दे रही है, तो पंजाब में अगर कोई इस तरह की राजनीति का उभार होता है, कोई पंजाब की जनता से चूक होती है, अगर कोई Amritpal Singh उभरता है, तो क्या इस तरह की जो उग्रवादी या उग्र एक विचारधारा है जो पूरे देश में इस समय स्थापित और प्रचारित करने की कोशिश की जा रही है, उसको कैसे रोका जा सकता है? भारत का भविष्य सेक्युलरिज्म के साथ है, डेमोक्रेसी के साथ है, संवैधानिकता के साथ है। इसलिए आज जो पंजाब में एक भयावह स्थिति उभरती नजर आ रही है, उसका जवाब भी यही है, संवैधानिकता और संवैधानिकता को ईमानदारी से लागू करना। इसलिए दिल्ली में बैठे हुए निजाम को, दिल्ली में बैठे हुए शासकों को जरूर अपने अंदर झांकना चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। केंद्रीय एजेंसियां क्यों इस पर नजर उनकी नहीं थी, किसके लिए बढ़ावा दिया जा रहा था, और आज जो हालात पैदा हुए हैं उसका समाधान क्या है। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।